एक्लेशर्स कैसे हो आप लोग फोपसों बहुती अमेजिंग हो गयार यह आम अप देखे को और इस आमे में अगर आप प्रो बनना चाहते हो तो भाई आपके लिए अभी के टाइम में सबसे बस्ट आप बस्ट है क्योंकि यह army one of the trending army में से एक है जहाँ पे कोई भी town hall over 16 का business में जाए लगबख सभी maximum business को यह 3 star कर देती है कैसे simply यहाँ पे आप लोग को blimp को perform करना होता जाद नहीं तो फिर आप town hall को take down करो blimp से otherwise आप eagle r3 के साथ कुछ value अच्छा खासा निकालो एक पूरा च्छा funneling बनना चाहिए वह funneling finally यहाँ पे complete हो जाता है और इसी के साथ साथ यहाँ पे just like आप देख रहे हो यहाँ पे एक invisible को drop किया गया invisible जैसे ही आप लोग यहाँ पे drop कर दिया अब उपर direction से सारे के सारे जितने भी आपके route riders से सभी को release कर देना है इस बंदे ने यही किया है queen को drop किया, grand one को drop किया और साथ पे जितने भी route riders है और जितने भी आपके troops है एक इसमें maximum आप जाओ तो 2-3 लेके चल जा सकते हो 4 भी लेके जा सकते हो पट एक आपको electro titan लेके जाना बहुत ज़रूरी है electro titan इसलिए ज़रूरी है कि बहुत सारे skeleton निकलते है बेसस में यार और सिसी में just like witch निकल जा तो भाई इस सबसे बचने का सबसे आकरी और best option है यहाँ पे electro titan क्योंकि अगर आपको time hunt से भी बचाना जैसे यह attack ना दो धंग से perform होता है एक देंग से सारे troops के साथ grand warden के साथ यह attack move होता है और दूसरे direction से king और queen walk करवा दिया जाता है ठीक है लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे तो यहाँ पर बस similar direction से move करने की कोसिस की जा रहे हर एक troops के साथ तो इस case में थूरा सा time hunt की ना possibilities बन जाती है अगर आप जाला time spend कर दियो हो decision लेने में या फिर blim को perform करने में तो guys आपको दोनों sides से attack करना पड़ेगा time hunt से बचता है तो otherwise it's okay guys यहाँ पर देख सकते हो बहुत ही खुबसूर्दी के साथ यहाँ पर यह attack को perform किया जा रहा है unit action से and यहाँ पर ground running के ability को drop कर दिया गया है जिससे सारी के सारी troops immune हो चुके maximum जहाँ पर heavy destruction पर सकता था वहीं पर यहाँ पर immune कर दिया गया है बहुत ही खुबसूर्दी के साथ यहाँ पर gauntlet ability यूज़ कर दी गयी यह वाला glitch अभी चल ला है grand running के ability use करने के बाद और उसके अंदर king रहेगा ना उसके बाद अगर आप king के ability यूज़ करोगे तो grand running के ability का 15 seconds था ना वो king को भी मिल जाएगा फिर से king immune हो जाएगा 15 seconds के लिए तो यह वाला ability अभी तक आप फाइदा नहीं उठाओ उठाओ अभी उठाओ जब तक update नहीं आता है जैसे update आएगा यह वाला ability खत्म सा हो जाए classes अब बहुत ही minimum base बच चुका है यहाँ पर just like आप देख सकतो 83% का destruction हो चुका है तो classes that's it अगर अभी तक आप हम लोगी चैनल को सब्सक्राइब नहीं करों किसका इंतजार है जल सजल चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आकन को प्रेस कर दीजे और जूर जाए हम लोगे साथ ultimate RS clash army में यहाँ पर अपर direction से queen काफी अच्छा work कर रही है 90% का destruction हो गया royal champion के यहाँ पर ability को use कर दिया गया है और that's it classers यहाँ पर देख सकते हो कितने कुप सूरती के साथ perfectly 3 star होता हो मिलेंगे नेक्स वीडियो में बाई have a good day clash on classers